नमस्ते, AnalytiKa Ayurveda चैनल पर आप सबका स्वागत। काफ़ी व्यस्तता तीन चार फरवरी को मेरी रही, दो और पाँच यात्रा में बीते, तो चार दिन के बाद आपके समक्ष फिर से हाजिर हैं। इस बीच इस चार दिनों में इतने मुद्दे घटित हुए कि सब पर आपसे बात करना अनिवार्य सा लगता है, लेकिन एक एक करके चलेंगे। उसके पहले जो आज मुद्दा मैं आपके सामने रख रहा हूँ, तो एक बड़ी ही अच्छा सा आप कह सकते हैं कि शेर है, किसी शायर ने लिखा है, पहले उसको पढ़ लेता हूँ। कौन कहता है कि आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। काफ़ी पुराना है, मैं भी इसको कई बार यूज किया हूँ। ऐसे भी जब इंटरमीडिएट पास करके चाहे बीएससी और बीएमएस करते समय भी इन बातों को हम लोग हॉस्टल में बोला करते थे इस शेर को बड़े, जब कोई इस तरीके की बात आती थी कि यार कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, तभी बात हम लोग किया करते थे, क्योंकि वो ज़माना और था और आज का ज़माना और है। मतलब हम तीस साल पहले की बात कर रहे हैं, तो तब से मैं इसको जानता हूँ, इस लाइन को। तो इसका एक पहले पॉजिटिव रेफरेंस देखते हैं। तो पॉजिटिव रेफरेंस में सबसे पहले हम जहाँ बैठे हुए हैं वहीं बात कर लें। भारत रत्न पंडित मदन मोहन मालवीय, एक व्यक्ति, तबीयत से उन्होंने काम किया, आसमान से बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की। आगे चलता हूँ तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम लेना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने पूरे भारत, आधुनिक भारत के नक्शे का निर्माण किया। उसके आगे चलता हूँ तो थोड़ा शॉर्ट करते हुए ही इस समय के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का नाम लेता हूँ कि उन्होंने भी पिछले दस वर्षों में तबीयत से काम किया। जो चीज़ें असंभव मानी जाती थी आज के इवन पंद्रह साल पहले जो असंभव मानी जाती थी उनको कर दिया। चलिए थोड़ा आयुर्वेद में आ जाते हैं। तो पतंजलि, बाबा रामदेव, आचार्य बालकृष्ण, जो असंभव था आज के पच्चीस साल पहले वो उन्होंने कर दिया, हर तरह से कर दिखाया। पॉपुलैरिटी में, प्रोडक्शन में, बिजनेस में, पचास हज़ार करोड़ का बिजनेस जो आज के दस साल पंद्रह साल पहले ग्यारह हज़ार करोड़ का था। मुझे याद है द इकोनॉमिक टाइम्स ने लिखा था आज के करीबन दस साल पहले या से आसपास ही की Patanjali break all the economic rules, detractors, जो उन लोगों की स्पीड थी, जो गेन थी, जिससे वो चल रहे थे वो।
लेकिन यही इसका एक निगेटिव पहलू भी है कि एक व्यक्ति, एक व्यक्ति, हाँ, निगेटिव वैल्यू, जिसका नाम है doctor K V Babu, RTI activist. ये पतंजलि विद्यापीठ से अच्छा है कि दिव्य फार्मेसी कहा जाए, उससे भी अच्छा है कि baba ramdev कहा जाए, खाली उनके पीछे हाथ धो के पड़ा हुआ है। और मैं ये नहीं कहता कि baba ramdev के पीछे हाथ धो के पड़ा हुआ है, यह व्यक्ति आयुर्वेद की ख्याति के पीछे हाथ धो करके पड़ा हुआ है, आयुर्वेद की प्रतिष्ठा के पीछे हाथ धो करके पड़ा हुआ है। This man is behind Ayurveda, this man is behind prestige of Ayurveda, this man is behind doctrines and the philosophy of Ayurveda, like that fellow of the Kerala. I don't want to name him to make him something special, not at all. So, what Dr. K.V. Babu is doing? See, I not see, he, he is on every platform complaining about Divya Pharmacy, this reason or that reason. And finally, he succeeded to got the attention of the PMO. He represented on PMO, as Indian Express is reporting, he represented uh, in the PMO on the, just I have noted down everything, on January 15th. See, देखिए, उसने 15 जनवरी 2024 को पीएमओ में आरटीआई डाली कि baba ramdev की कंपनी दिव्य फार्मेसी जो प्रोडक्ट्स बना रही है वो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट के अंतर्गत आती हैं, उनके ऊपर इतने चार्जेस ऑनरेबल कोर्ट्स ने और सबने कर रखा है, लेकिन उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं हो रहा है। देखिए सरकार, ये सरकार कैसे काम कर रही है। 15 जनवरी 2024 को doctor K V Babu RTI activist ने कंप्लेन किया। 24 जनवरी को डायरेक्टिव्स मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को गए कि आप इस केस में क्या कर रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने भी पीएमओ के लेटर को डायरेक्शन को संज्ञान में लेते हुए, जो कि अप्रोप्रिएट एक्शन के लिए था, उसने तुरंत फरवरी 2, यस आज 6 फरवरी है जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, और ये आपके पास वेडनेसडे यानी कि हाँ कल, कल शाम को ये आपको 6 बजे मिलेगा, यानी कि आपके सामने ये 7 फरवरी को होगा। तो 2 फरवरी को डायरेक्टिव चालू कर दिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने और S L A, state licensing authority, Uttarakhand सरकार को लिखा कि आप इनके जो पतंजलि के ऊपर जो शिकायतें हैं, जो प्रूफ हो चुकी हैं मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट की, उनके ऊपर कार्रवाई करिए। तो वो सीधे सीधे एक सरकारी भाषा होती है कि फॉर अप्रोप्रिएट एक्शन। अब अप्रोप्रिएट एक्शन पिछले 2022 से ही आ, इनका आरोप है Dr K V Babu का कि वो नहीं लिया जा रहा है उनके ऊपर। हम्म, और एक रिटर्न आंसर भी मार्च 28 में हमारे आदरणीय ऑनरेबल मिनिस्टर सोनोवाल साहब ने लोकसभा में दिया था कि आयुष मिनिस्ट्री ने इनके सारे एडवर्टीज़मेंट जो कि दिव्य मधुग्रिट 15 वायलेशन, दिव्य लिपोटॉम 7 वायलेशन, दिव्य आई ग्रिट गोल्ड 10 वायलेशंस, दिव्य बीपी ग्रिट 18 वायलेशंस, ये सारे के सारे उत्तराखंड सरकार को ये भेजे गए हैं कि आप इनके ऊपर कार्रवाई करिए। लेकिन बाब इसका आरटीआई एक्टिविस्ट का कहना है कि पतंजलि उसके बाद भी मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स देती रही और इसके ऊपर D M R O A objectionable advertisement 1954 के अंतर्गत कोई कार्रवाई नहीं हुई। थोड़ा सा आपको पीछे ले जाना चाह रहा हूँ। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आपको याद होगा, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ऑनरेबल जस्टिस असदुद्दीन अमानुल्लाह और जस्टिस पी के मिश्रा जी की खंडपीठ ने 21 नवंबर 2023 को बहुत सख्त वार्निंग दी पतंजलि को कि आप अपने मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स हटाइए, नहीं तो आपको पर प्रोडक्ट एक करोड़ की भी फाइन लगा सकते हैं। पतंजलि ने अपना प्ली दिया अपने सीनियर एडवोकेट्स के थ्रू और लगा कि नहीं भाई ये मान रहे हैं और ये मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स नहीं देंगे। लेकिन फिर उसके करीबन एक महीने के बाद ही मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट एक, मैं उसको एडवर्टीजमेंट कहूँगा, मिसलीडिंग कहने में भी कहा जा सकता है क्योंकि जो मिसलीडिंग की डेफिनेशन डी एम आर 1954 में है उसके अंतर्गत तो वो कवर होते हैं, लेकिन उन्होंने फिर बड़ी सावधानी से इसके ऊपर अच्छे ब्रेन्स का इस्तेमाल किया और इसकी भाषा बदली और फिर से एडवर्टीजमेंट दे दिया। इवन के आयुर्वेद जगत में भी बहुत सारे लोगों ने कहा कि क्या बाबा रामदेव ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर हो गए हैं कि उसके भी डायरेक्टिव्स को नहीं मान रहे हैं। लेकिन चलिए, हर व्यक्ति का अपना एक कार्य करने की शैली है। आज भी बहुत सारे लोग, अब ऐसे उदाहरण देना पड़ता है तो दे रहा हूँ। प्राण प्रतिष्ठा हो गई, पूरा राष्ट्र एक प्रसन्नता का अनुभव कर रहा है, पूरा राष्ट्र, सभी धर्मों के लोग। बहुत सारे ऐसी खबरें आ चुकी हैं कि बहुत सारे हमारे इस्लाम धर्म के अनुयायी मुस्लिम भाई भी जा जा करके रामलला का दर्शन कर रहे हैं। फिर भी वहीं कुछ लोग हैं जो कि कोर्ट की अवमानना करके कोर्ट के निर्णय पर आज भी प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं।
तो ऐसा ही मैं, देखिए एग्जाम्पल मेरा सटीक है, मैं इसमें कोई वो नहीं कर रहा हूँ। अब जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नहीं भाई आप अपना एडवर्टीजमेंट सुधारिए, फिर भी उन्होंने थोड़ा सा कॉस्मेटिक डिप्लोमेटिक लैंग्वेजेस चेंज की, फिर एडवर्टीजमेंट देने लगे। तो मतलब क्या है, वो ऊपर ही हो गए हैं क्या? सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर हो गए हैं क्या baba ramdev? वो सुप्रीम कोर्ट की भी बात नहीं मान रहे हैं। जैसे कि बाकी एक मैंने एग्जाम्पल दिया, वहाँ भी लोग ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मान रहे हैं। तो ये चीज़ें कुछ इस तरीके की हैं जहाँ पर कि बड़े ही गजब की संभावनाएँ बन रही हैं और इस पर जो है वो सोचना समझना चिंतन सबको करना पड़ेगा। अब मैं इसको दो हिस्सों में बांटता हूँ और थोड़ा बैलेंस रहने की कोशिश करूँगा। देखिए, baba ramdev के मिस एडवर्टीजमेंट जो कि मिसलीड कर रहे हैं अगर लीगल डेफिनेशंस में, तो हम उनका साथ नहीं देंगे, उनको लीगल फ्रेम में काम करना होगा। लेकिन अब उसका एक पहला प्रश्न ये आता है कि यहाँ से बहुत सारे आयुर्वेद कंपनियों के जो सॉलिसिटर्स हैं, मतलब कि आई मीन एडवोकेट्स हैं, काउंसिल्स हैं, जो कि ऑन पैनल हैं, वो ये कहते हैं कि डी एम आर 94 तो आयुर्वेदिक मेडिसिन के लिए लगता ही नहीं, it is not applied on the Ayurveda medicine. और इस न्यूज़ में भी इस इंडियन एक्सप्रेस के वो बोल रहे हैं कि रूल 170 की जो बात वो करते हैं कि रूल 170 तो अंडर एबियंस है, that is also with the directives are the under, under honourable high court. So what to do, क्या जाएं, किधर जाएं? तो 170 भी किसी कंपनी ने रोक लिया है मुकदमा करके, जो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट के लिए आयुर्वेद मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने जारी किया था कि एक एडवर्टीजमेंट नंबर होगा, अप्रूवल होगा, उसको दिखाना पड़ेगा, किसी सेलिब्रिटी को नहीं आप देख सकते हैं, उसका एस एल ए एक उसका नंबर देगा, उसके ड्राफ्ट को आपको जमा करना होगा, वगैरह वगैरह। That was the December 18, right? 24 December 2018 is the date of the official gazette of the rule 170, which was kept in abeyance and withdrawn. And इसके ऊपर भी खूब सारी मीडिया रिपोर्ट्स हैं और खूब सारे इसमें पॉलिटिकल एंगल्स हैं, इसमें खूब सारे एडमिनिस्ट्रेटिव लूप होल्स हैं, जिसको लेकर के कि कभी मिनिस्ट्री आगे बढ़ती है, पीछे हटती है, आगे बढ़ती है, पीछे हटती है, आगे बढ़ती है, पीछे हटती है, रूल 170 को लेकर के। और इसके ऊपर लेकर के बड़े-बड़े कमेंट्स आ जाते हैं इस फील्ड के लोगों के, फार्मास्यूटिक्स फील्ड के लोगों के, और या चाहे आसी हो, advertising standard council of India हो, चाहे क्यूसीआई हो, चाहे वो बीआईएस हो, सब लोग इसमें एक घालमेल में फंसे हुए हैं कि ये हो क्या रहा है, स्टैंड क्या है मिनिस्ट्री का।
इस रूल 170 के ऊपर क्यों ये लगता है वापस हो जाता है, एक पहलू। अब दूसरे पहलू पर आइए जो और भी ज़्यादा खतरनाक है, मिनिस्ट्री के ड्रम डोल से भी ज़्यादा। हाई कोर्ट के लोगों का, हाई कोर्ट में आयुर्वेदिक कंपनियों का जाना और इसके ऊपर स्टे लेना, क्या नहीं हम ऐसे एडवर्टीजमेंट्स देंगे, एक पहलू। मिनिस्ट्री का इसके ऊपर एक्शन, अप्रोप्रिएट एक्शन और उसको लागू करना न लागू करना, एक एक्शन। दूसरा जो कि बहुत खतरनाक है, मैं उस तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ। पार्लियामेंट में दो क्वेश्चन किए, दो एमपीज ने किए, उनके नाम है डॉक्टर वी शिवदासन, माननीय डॉक्टर वी शिवदासन बिलोंग करते हैं कम्युनिस्ट पार्टी से, केरल से राज्यसभा सदस्य। दूसरे माननीय सांसद हैं कार्ति पी चिदम्बरम जी, तमिलनाडु से हैं, दो पार्लियामेंटेरियन। ये भी आयुष मिनिस्ट्री से baba ramdev की कंपनी के ऊपर क्या-क्या कार्रवाई हुई इस, इसको उन्होंने पार्लियामेंट में उठाया। और इंडियन एक्सप्रेस रिपोर्ट करता है कि AYUSH ministry had assured them then even directed the Uttarakhand government to take action against Patanjali Ayurveda for its misleading advertisements. Over 750 parliamentarians, including Lok Sabha and the Rajya Sabha. These two parliamentarians, one belonged to the Kerala Communist Party and one belonged to the Congress Party. Tamil Nadu and the Kerala, they are raising the issues. Yes, honorable member of the parliament is honorable, judiciary is honorable, with the full respect, but they are issue, raising this issue that, oh, this is wrong. Can I say, may I submit before you, what is the interest of these two parliamentarians, whether this is not reflecting a different kind of the cross thinking against the Indian wisdom? मैं पतंजलि तक सीमित नहीं रहता हूं। आखिर क्यों केरल से इतना विरोध, कम्युनिस्ट सरकारों से क्यों इतना विरोध? केरल से ही वो डॉक्टर साहब हैं, लीवर डॉग, केरल से ही ये पार्लियामेंटेरियन हैं, कम्युनिस्ट पार्टी से हैं। आखिर आप आयुर्वेद को पार्टी की विचारधारा पर क्यों बांट रहे हैं? कि नहीं आप कम्युनिस्ट पार्टी के हैं तो आयुर्वेद का विरोध करेंगे, आप भाजपा के नहीं हैं तो आयुर्वेद का विरोध करेंगे। चलिए और क्लियर बोल रहा हूं मैं, आप कांग्रेस के हैं तो आप आयुर्वेद का समर्थन नहीं करेंगे, आप किसी और पार्टी के हैं, तृणमूल कांग्रेस के हैं, अरे आप पूछिए वेस्ट बंगाल में क्या हाल है आयुर्वेद का, आप लोग को बताएंगे लोग कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहिबा ने क्या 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 कितना प्रमोट कर रही है या उनकी सरकार कितने अवरोध ला रही है।
ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर केरला कितना प्रमोट कर रहे हैं या कितना अवरोध ला रहे हैं? बाकी तो अभी honourable chief ministers of the BJP government क्या कर रही है वो भी हम लोगों के सामने है। गुजरात का जो एफिडेविट आया उसने सब कुछ मटियामेट कर दिया, हमारे 50 साल की कमाई को खराब कर दिया। Responsibility is the political leadership of the Gujarat, that is the BJP there. वो एफिडेविट, एक एफिडेविट कितना भारी पड़ रहा है कि उसके चलते मध्य प्रदेश में हमारे पीजी स्कॉलर्स मुकदमा हारे, वहाँ भी कंटिन्यूसली बीजेपी गवर्नमेंट। वो एक एडवर्टीजमेंट कितना, वो एक जजमेंट और वो एक एफिडेविट गुजरात सरकार का कितना भारी पड़ रहा है कि अभी 2 फरवरी को भी ये जो एनसीआईएसएम के री पर री रिव्यू पिटीशन थी वो भी जस्टिस अभय कौल और जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल ने खारिज कर दिया। इसी को 4 दिन पहले। किसकी जिम्मेदारी थी? क्या ये पॉलिटिकल लीडरशिप की जिम्मेदारी नहीं थी जो वहां पर है? तो मैं यहां बात कर रहा हूं कि एक सेंट्रल लीडरशिप बहुत यशस्वी प्रधानमंत्री जी की नेतृत्व, जो कि इस भारतीय संस्कृति को, भारतीयता को, भारतीय ज्ञान को इतना प्रमोट कर रहे हैं कि उन्होंने इस साल बजट 3,726 करोड़ रुपया किया, 700 करोड़ रुपए का बढ़ावा दिया। और दूसरी तरफ ये जो हमारी राज्य सरकारें हैं, चाहे वो भाजपा की ही क्यों ना हो, गुजरात, मध्य प्रदेश और जो दूसरी सरकारें हैं जैसे केरल, पश्चिम बंगाल, अब केरल के राज्यसभा सांसद, तमिलनाडु से राज्यसभा सांसद पतंजलि के विरोध में है। आप पतंजलि का विरोध करिए, अगर वो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं उनका विरोध करिए, हम भी आपकी आवाज़ में आवाज़ उठा सकते हैं, मिला सकते हैं। मगर आप एक पूरी सभ्यता और संस्कृति को, एक पूरे ज्ञान को अपने किसी और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से अंडर क्वेश्चन मार्क लाते हैं। यहाँ तो चलिए लापरवाही हुई, गुजरात मध्य प्रदेश में तो नेग्लिजेंस है, लेकिन केरल में तो एरोगेंस है, गुजरात एमपी में तो इग्नोरेंस हो गई, लापरवाही हो गई, जिसका खामियाजा बहुत बुरा भुगत रहे हैं हम लोग। नैतिक जिम्मेदारी तो बनती है उनकी, मगर यहाँ तो एरोगेंस ही हो रही है। ऑनरेबल एमपीज डॉक्टर डी शिवदासन और डॉक्टर वी शिवदासन और कार्ति पी चिदम्बरम जी, क्या Dr K V Babu के पास कोई और काम नहीं है? आरटी एक्टिविस्ट के पास बहुत सारे तो डेथ तो साइड इफेक्ट से हो तो रही हैं बायोमेडिसिन से, बहुत सारे ये कोरोना में कौन कौन से रेमडेसिविर और क्लोरोक्वीन क्या क्या सब चीज़ें हुई, क्या उनके ऊपर एक आरटीआई करके Dr K V Babu को कुछ नहीं निकालना चाहिए? क्या ये जितनी भी कुछ और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो कि हमारे काउंटर पार्ट में हैं या और सेक्टर्स में है, हेल्थ सेक्टर को भी छोड़ के डॉक्टर आरटीआई एक्टिविस्ट तो ज़रूर करते होंगे, मुझे पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन ये एक पतंजलि के पीछे इतना क्यों पड़ गए?
आप पतंजलि के पीछे नहीं, आप आयुर्वेद के पीछे पड़े हुए हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये जो एफिलिएशंस आ रहे हैं पार्लियामेंट्रियंस के इसके, अब मुसीबत ये है कि पीएमओ, भाई पीएमओ तो काम करेगा ही, उसने एक किसी का आरटीआई आई और उन्होंने कह दिया, चौ कितनी क्विकली, आई अप्रिशिएट रियली, सराहनीय है कि इन्होंने, आपने 15 जनवरी को कंप्लेंट की, 24 जनवरी को मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को डायरेक्टिव्स आ गया, 2 फरवरी को मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने उत्तराखंड और डायरेक्टर आयुर्वेदिक सर्विसेज को डायरेक्टिव्स रिक्वेस्ट की, सजेस्ट की कि आप अप्रोप्रिएट एक्शन लीजिए। अब अप्रोप्रिएट एक्शन क्या लेंगे, रूल 170 तो रहता नहीं है, और काउंसिल्स खड़े होकर के कहते हैं कि डीएमआर 1954 आयुर्वेद पर लगता नहीं है, तो कहाँ से अप्रोप्रिएट एक्शन होगा और कौन सा होगा और कैसे होगा? तो हमें अपने घर को ठीक करना पड़ेगा पहले। जो गुजरात वाली एफिडेविट है ना, वो गुजरात सरकार ही ठीक करेगी कि जो आयुर्वेद के लोगों को लेकर के है, जो उनके एससीएस ने दी है। यहाँ भी रूल 170 को रिवाइव करना पड़ेगा मिनिस्ट्री को, तब पीएमओ का डायरेक्टिव्स लगेंगे, उत्तराखंड सरकार को मिलेगा कुछ कि वो कुछ एक्शन ले सके, अप्रोप्रिएट एक्शन ले। तो एडवर्टीजमेंट तो गलत हैं, बहुत सारे गलत हैं, तो मैं आयुर्वेद के एडवर्टीजमेंट को, पतंजलि को सही तो नहीं कहूँगा, लेकिन अब वो लिंक दे रहे हैं, सारी चीज़ें दे रहे हैं, लेकिन वो डिफिनीशन को अगर बदला जाए, वो परसेप्टिव्स को अगर बदला जाए और एक ऐसा रास्ता निकाला जाए जिसमें कि कंज्यूमर का नुकसान ना हो, कंज्यूमर मिसलीड ना हो, और ये जो जन सेवा हो रही है जिसको सभी लोग कहते हैं, अरे मैं खाली इसकी बात थोड़े करता हूँ ना, कैंसर की किसी ड्रग का क्या एडवर्टीजमेंट हुआ, आप उसको पढ़िए ना, द बोटल्स ऑफ लाइज को पढ़िए, उसमें सब आता है कि कंपनीज ने क्या क्या फ्रॉड किए हैं किसी भी ड्रग के डेवलपमेंट करने में। वो तो एक कंपनी का एग्जाम्पल है खाली। लेकिन नहीं, मैं उन सारी चीज़ों को घालमेल नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ दो बातें कंक्लूसिव, बस एक मिनट में। इस पूरे प्रकरण के दो हिस्से हैं। Absence of appropriate law at the level of the Ministry of Ayush, because Rule 170 is in the abeyance as per the orders of the Honorable High Court, and it was in abeyance and then it was withdrawn, some due to the technical recommendations and some political pressures. So there is no law. So on the basis of which appropriate actions as per the directives of the PMO or the Ministry of Ayush may be taken by the SLA Uttarakhand. The second point is more dangerous. A particular sect, a particular sector, a particular group of the people having conflict of interest with the Ayurveda wisdom, They are nailing this Indian wisdom Ayurveda by any means, by hook or crook. So we have to prepare ourselves to address these two angles all together. दोनों को एक साथ लेकर के हमको आगे चलना होगा और तब हम आयुर्वेद को एक अच्छे एस्टैब्लिश्ड, सिस्टमेटिक और एक बहुत ही साइंटिफिक तरीके से वर्ल्ड लेवल पर प्रोपोगेट कर पाएंगे। हमें दोनों से लड़ना है, इनके जैसे आरटीआई एक्टिविस्ट, उनके तरीके के पार्लियामेंट्रियंस, उनकी उन विचारधारा को जो कि भारतीय ज्ञान को झुकाने में लगी हुई हैं, और ये लोग जो कि सिर्फ बिजनेस करने में लगे हुए हैं, इनको किसी और चीज़ से मतलब नहीं है। इन दोनों से ही हमें जूझना होगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि पीएमओ इन दोनों ही बातों को संज्ञान में लेगा कि इन अप्रोप्रिएट अप्रोप्रिएट एक्शन लेंगे कहाँ से जब कुछ है ही नहीं है। तो, तो इन्हीं के साथ एक विचार और इन दोनों से हम लोगों को जूझना होगा। आपके कमेंट्स की मुझे प्रतीक्षा रहेगी। नमस्कार, धन्यवाद, अभिनंदन।